Good afternoon students, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में जो इतिहास के प्रमुख स्थल हैं उनमें जो श्रृंगवेरपुर का जो स्थल है इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो हमने प्राचीन कालीन भारत के जो प्रमुख स्थल हैं कई स्थलों के बारे में पढ़ाया है जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। अतः आप लोगों को हमारे यूट्यूब चैनल पे प्लेलिस्ट में जाके और प्रमुख स्थलों के बारे में वीडियोस देखने चाहिए ताकि आपको एग्जाम में हेल्प मिल सके। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं। श्रृंगवेरपुर प्राचीन भारत का प्रमुख स्थल है, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। इलाहाबाद से 22 मील दूर उत्तर पश्चिम की ओर स्थित सिग्गौर नामक स्थान ही प्राचीन समय में श्रृंगवेरपुर नाम से प्रसिद्ध था। रामायण से पता चलता है कि अयोध्या से वन जाते समय राम, सीता और लक्ष्मण के साथ इसी स्थान पर एक रात के लिए ठहरे थे। यहाँ से निषाद राज ने सेवा की थी। यह यह नगर गंगा नदी के तट पर स्थित था। भवभूति ने उत्तर रामचरित में भी इसी स्थान का चित्रण किया है। महाभारत में इसे तीर्थ स्थल कहा गया है। अनुश्रुति के अनुसार यहाँ श्रृंगी ऋषि का आश्रम था, अतः इस स्थल का नाम श्रृंगवेरपुर हुआ। ठीक है, डॉक्टर बीबी लाल के निर्देशन में श्रृंगवेरपुर में पिछले कुछ वर्षों से उत्खनन का कार्य चल रहा है। यहाँ से प्राप्त अवशेषों से नगर के प्राचीन वैभव पर प्रकाश पड़ता है। श्रृंगवेरपुर से धरातल से लगभग 10 मीटर की ऊंचाई वाला एक विशाल टीला है जो गंगा के किनारे किनारे फैला हुआ है। इसका काफी बड़ा भाग नदी के कटाव से क्षतिग्रस्त हो गया। इस पुरास्थल को पुरातात्विक मानचित्र पर स्थापित करने के कार्य शिमला उच्च अध्ययन संस्थान एवं भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के संयुक्त तत्वावधान में के एन दीक्षित एवं बीबी लाल ने किया। यहाँ 1977-78 के बीच टीले का उत्खनन करवाकर महत्वपूर्ण संस्कृतियों का उद्घाटन किया गया। अब देखिएगा पहली संस्कृति। पहली संस्कृति गैरिक मृदभांड संस्कृति है जिसका समय 11वीं शताब्दी ईसा पूर्व है, जो 1050 से 1000 ईसा पूर्व निर्धारित किया गया है। इसमें गेरुए रंग के मिट्टी के बर्तनों के टुकड़े मिलते हैं, जिससे सूचित होता है कि इस काल के लोग बांस बल्ली की सहायता से अपने आवास के लिए झोपड़ियों का निर्माण करते थे। मिट्टी का एक चक्रीय खंड तथा कार्नेलियन फलक का एक टुकड़ा भी यहाँ से मिला है।
द्वितीय संस्कृति। द्वितीय संस्कृति के प्रमुख पात्र काले लाल, काले पुत्ते, चमकीले धूसर आदि हैं। इसका काल ईसा पूर्व 950 से 700 तक निर्धारित किया गया है। इस संस्कृति स्तर से अस्थि निर्मित बाण, फलक, बेधक, लटकन आदि तथा मिट्टी के बने मनके भी मिलते हैं। तीसरी संस्कृति। यहाँ की तीसरी संस्कृति एनवीपी पात्र परंपरा उत्तरी काले मर्जित मृदभांड से संबंधित है। इन मृदभांडों के साथ साथ इस इस स्तर से ताम्र निर्मित तीन बड़े कलश, एक कलछुली, मिट्टी की नारी मूर्तियाँ, माणिक के मिट्टी के व सोने के बने मनके, पशुओं की मूर्तियाँ तथा तांबे एवं लोहे के उपकरण भी मिलते हैं। आहत एवं लेख रहित ढली हुई मुद्राएँ भी प्राप्त हुई हैं। चौथी संस्कृति। श्रृंगवेरपुर का चौथी संस्कृति स्तर दो उपकालों में बांटा गया है। यहाँ से शुंग काल से मिट्टी की बनी मूर्तियाँ, अयोध्या के राजाओं के सिक्के तथा लाल मृदभांड पाए गए हैं। इस स्तर की सर्वाधिक महत्वपूर्ण उपलब्धि टीले के उत्तर पूर्व की ओर एक आयताकार तालाब की प्राप्ति है। यह पक्की ईंटों से बना है। इसकी लंबाई उत्तर दक्षिण की ओर 200 मीटर के लगभग है। उत्तर की ओर से जल प्रवेश एवं दक्षिण की ओर से उसके निकास के लिए नाली बनाई गई है। इसमें पेयजल की सफ़ाई का विशेष प्रबंध किया गया है। भारत के किसी भी पुरास्थल से उत्खनित यह सबसे बड़ा तालाब था। पक्की ईंटों के मिलने से यह बात स्पष्ट होती है कि इस समय भवनों का निर्माण इन्हीं के द्वारा होने लगा था। इस संस्कृति का काल ईसा पूर्व 250 से 200 ईस्वी तक माना गया है। इस काल में उत्तर भारत में नगरीकरण अपने उत्कर्ष पर था। पांचवी संस्कृति। पांचवें सांस्कृतिक काल की अवधि 300 ईस्वी से 600 ईस्वी तक मानी जाती है। इस काल से गुप्तकालीन मिट्टी की मूर्तियाँ तथा गहरे लाल रंग के मृदभांड मिलते हैं। भवनों के निर्माण में प्रयुक्त ईंट पहले जैसी न होकर टूटी फूटी अवस्था में है, जिससे सूचित होता है कि नगर की समृद्धि का क्रमशः ह्रास हो रहा था। छठी संस्कृति। छठे सांस्कृतिक स्तर से कन्नौज के गहड़वाल नरेश गोविंद चंद्र की तेरह रजत मुद्राएँ तथा मिट्टी के एक बर्तन में रखे हुए कुछ आभूषण मिलते हैं। इस स्तर की अवधि छठी से तेरहवीं शताब्दी तक बताई गई है। इसके बाद श्रृंगवेरपुर की संस्कृति में चार सदियों का व्यवधान दिखाई देता है। तेरहवीं शताब्दी में यहाँ पुनः बस्ती के प्रमाण मिलते हैं।
इस प्रकार श्रृंगवेरपुर मध्य गंगा घाटी का एक प्रमुख पुरातात्विक स्थल है। इसके उत्खनन से विभिन्न सांस्कृतिक पक्षों का उद्घाटन होता है। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने प्राचीन स्थल श्रृंगवेरपुर के बारे में जानकारी प्राप्त की और इसी प्रकार से इतिहास विषय से संबंधित आपको और भी महत्वपूर्ण जानकारी हमारे YouTube channel IndiaOldDays पे मिलती रहेगी। तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।